UPSSSC के भेजसिक आयुर्वेदिक वाले फार्म का आवेदन शुरू हो चुका है और इस वीडियो को देख करके आप अपने फार्म का आवेदन खुद से कर पाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट बॉक्स में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, जहां क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे होंगे। 12 फरवरी से आवेदन शुरू हो गया है, 3 मार्च इसके लिए आखिरी डेट रखी गई है। यहाँ पर ये सब चीज़ें पढ़ने के बाद अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आपको अप्लाई ऑनलाइन के सामने दिए गए क्लिक here पे क्लिक करना होगा। अब आप UPSSSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। आपको लाइव एडवर्टाइजमेंट में पहले नंबर पे जो दिख रहा है उसी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वही विज्ञापन संख्या और डेट। आपको आवेदन करने से पहले ज़रूरी है कि यहाँ पर क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन पढ़ लें। ये नोटिफिकेशन हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद आपको अप्लाई वाले पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर और सारी कंडीशन बताई गई है, जिसके लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए, कितने सारे पद हैं और इसके अलावा क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ पढ़ने के बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन वाले पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन दी गई है, आप इसे अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और I agree पे क्लिक करना है। यहाँ से आगे जाने के आपके पास दो विकल्प हैं, या तो आप अपना पूरा डिटेल्स डालिए या फिर केवल registration number, date of birth डाल करके अपने मोबाइल और ईमेल पर मिले ओटीपी का प्रयोग करके लॉगिन कर पाएंगे। तो आप इसमें से अगर इसको चुनेंगे तो आप देखेंगे कि आपको registration number, date of birth, gender, domicile, category, captcha ये भरना होगा। लेकिन अगर आप ओटीपी वाले को चुनेंगे तो केवल रजिस्ट्रेशन नंबर पेट 2023 का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डालना है और यहाँ पे आप गेट ओटीपी करेंगे, आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगी। सेम ओटीपी आपके ईमेल पर भी जाती है, उसको यहाँ इंटर करने के बाद कैप्चा कोड डालने के बाद क्लिक here to proceed करके आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद सीधे आप इस तरह के अपने पेज पे होंगे जहां आपने पेट 2023 में जो चीज़ें भरी थी वो आपको अब दिख रहा होगा। आपको नीचे जाना होगा। यहाँ पे सबसे पहले बताना है कि क्या आप अपने उम्र सीमा में छूट चाहते हैं, तो आपको यस या फिर नो करना है। बाकी यहाँ पे पूछा गया है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो आपको पता होगा कि इसमें कहा गया है कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए फार्मेसी, आयुर्वेदिक फार्मेसी में, तभी आप इसका आवेदन कर पाएंगे। और इसके अलावा ज़रूरी है कि आप रजिस्टर्ड हों board of Ayurvedic and Unani Tibbi system of medical Uttar Pradesh में। तो यहाँ पर जो चीज़ें दी गई हैं आपको तीनों को यस करना होगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल भरना है, जैसे कि यहाँ पे कहा गया है इंटरमीडिएट के बारे में। इंटरमीडिएट या तो आपका मैथ या फिर बायो का हो सकता है। तो यहाँ पर इंटरमीडिएट वाला बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी का नाम लिखिए, आपने कब पास किया, सर्टिफिकेट या फिर रोल नंबर, कब आपका सर्टिफिकेट जारी किया गया, और यहाँ पर बताना है कि आपका पास होने का जो सिस्टम था ये परसेंटेज था या फिर ग्रेड था। सेम उसी तरह आपको इसके लिए भी बोर्ड, पासिंग ईयर, सर्टिफिकेट या रोल नंबर, इशू डेट, और यहाँ पर सेम चीज़ बतानी है। इसके बाद आपको यहाँ पे बताना है कि अगर आप रजिस्टर्ड हैं तो यहाँ पर आपको बताना होगा बोर्ड का नाम, तो जिस बोर्ड में आप रजिस्टर्ड हैं, ईयर, आपने कब रजिस्टर्ड कराया है, अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट नंबर या फिर रोल नंबर है तो इशू डेट है तो आप इसे यहाँ बता सकते हैं। ये तीनों चीज़ भरने के बाद आपको ये कैप्चा कोड यहाँ भरना है और सबमिट कर देना है। अब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आपको पूरा डिटेल्स आपको इस तरह दिखेगा, सब कुछ सही है, तब आपको क्लिक here to proceed वाले पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपका फोटो और सिग्नेचर है, आपको केवल देखना है क्योंकि यह पेट वाला ही डिटेल्स है। देखने के बाद आपको कंटिन्यू वाले पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे अगले पेज पर तो कुछ चीज़ें अनिवार्य हैं और कुछ चीज़ें वैकल्पिक। जो अनिवार्य है उसके बारे में डिटेल्स आपको देना जरूरी है। जैसे कि यहाँ पर इस फॉर्म में एज प्रूफ देना है। एज प्रूफ में आपको दसवीं का मार्कशीट अपलोड करना होगा, मतलब उसका सर्टिफिकेट नंबर किसने जारी किया है, कब जारी किया है, ये बताना है। यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट ओबीसी के बारे में पूछा गया है, तो आपके कंडीशन में जो अनिवार्य है उसी के बारे में भरिए। यहाँ पे जैसे आप भर देंगे कि किसने जारी किया, कब जारी किया, सर्टिफिकेट नंबर क्या है, और सिंपली आपको अपडेट वाला बटन दबा देना है। इस तरह ये कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर कोई भी फ़ोटो आपको अपलोड नहीं करना है। नीचे जाने के बाद अगर आपको इसमें से कोई आपके पास है तो आप यस करेंगे, जैसे कि एनसीसी में भी सर्टिफिकेट या फिर आर्मी में दो साल का अगर आपने सेवा दिया है तो आप यस कर सकते हैं। अन्यथा नीचे जा कर के आपको ये तीनों चेक बॉक्स को ट्रिक करना है। आप यहाँ पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद ये कैप्चा कोड डाल करके आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फीस जमा करने के लिए बोला जाएगा और जो ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपको इस तरह का एक और पेज दिखेगा। यहाँ पर आपको पच्चीस रुपये का पेमेंट करना है और पेमेंट करने के बाद ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको केवल इंतजार करना है। जब इसके लिए एक कट ऑफ जारी की जाएगी उसमें आप जान पाएंगे कि आपको मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा या फिर नहीं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपके फॉर्म का डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा।